अस्सलाम वालेकुम। Chapter number 23 problem number 3 solve करते हैं। The the cube in the following figure has edge length 1.4 meters and is oriented as shown uh, in a region of uniform electric field. Uh, तो ये हमारे पास एक क्यूब है जो किसी electric field में पड़ा हुआ है और इसकी एक साइड की लेंथ हमें गिवन है। एक साइड की लेंथ का मतलब क्या है कि अगर हम इसको मार्क कर लेते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक तो ये हमारे पास है 1.4 मीटर्स। इस तरह हर एक कोई भी आप साइड लेंगे तो वो क्या है 1.4 मीटर्स। तो फाइंड ये ये हमारे पास है 1.4 meters and is oriented as shown in the region of uniform electric field. Apply the concept of Gausses Law. Gauss's law का कंसेप्ट यूज करके फाइंड हमने क्या करना है, फाइंड द electric flux. क्या फाइंड करना है, electric flux find करना है through the right face. Electric flux through the right face. और अगर हमें electric field गिवन हो, electric field सबसे पहले हम ए पार्ट यूज करेंगे सिक्स और आई जो है ये यूनिट वेक्टर के साथ है। तो अब हम आते हैं, as we know that electric flux which is represented by phi is equal to E dot dA। ये हमारे पास एरिया वेक्टर का एरिया वेक्टर है और ये हमारे पास electric field का वेक्टर है और फ्लक्स जो है ये स्केलर क्वांटिटी है। अब हमारे पास जो गिवन चीज़ें हैं वो क्या है, electric field है। तो electric field is equal to six I जो है ये यूनिट वेक्टर है और फाइंड हमने करनी है flux through the right face. Right face के थ्रू हमने फाइंड करनी है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो हमारे पास क्यूब है, इस क्यूब की राइट फेस ये वाली बनती है। ये देखें जिसको मैं मार्क कर रहा हूँ, ये है इसका राइट फेस, ये राइट फेस है। और राइट फेस जो है इस ए, इसकी एरिया वेक्टर की जो डायरेक्शन है वो इस साइड पे है और वहाँ पर क्या है, ये वाई लिखा हुआ है। इसका मतलब कि ये राइट फेस जो है ये अलोंग वाई एक्सिस है। जो एक्सेस एक्सेस आपको नज़र आ रहा है ये आउट ऑफ द पेज है। ये देखें ये आउट ऑफ द पेज है और इसका ये जो बैक साइड है जो नेगेटिव एक्स एक्सेस है ये पेज के अंदर की तरफ वाली साइड है और जी जो है ये ऊपर की तरफ है और इस तरह से नेगेटिव जी जो है वो नीचे की तरफ है। तो जो मैंने मार्क कर दिया है ये राइट फेस है और ये अलोंग वाई एक्सिस है। तो इसका मतलब यह है कि अगर हम electric flux का फार्मूला यूज़ करेंगे तो electric flux will be equal to Electric flux, electric field की वैल्यू है six I dot D A. अब ए के साथ मैं क्या लगाऊंगा यूनिट वेक्टर, वो जे लगाऊंगा। क्यों जे लगा रहा हूं? क्योंकि ये जो राइट फेस है that is along Y axis, Y axis के लिए हमारे पास यूनिट वेक्टर जे है, एक्स के लिए आई है और जी के लिए के है। तो अगर हम आ, ये यूज़ करेंगे तो I dot I आएगा, यानी सिक्स डी ए के साथ मल्टीप्लाई होगा, six multiplied by D A I dot I. As we know that I dot J, I dot J is equal to zero. I unit vector और जे यूनिट वेक्टर इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो की इक्वल है। जिस तरह J dot K is equal to zero. तो जो डिफरेंट यूनिट वेक्टर एक दूसरे के साथ डॉट प्रोडक्ट में होते हैं तो उनका जो डॉट प्रोडक्ट होता है वो किसकी इक्वल होता है, जीरो की इक्वल होता है। तो इसका मतलब ये जो I dot J है इसके जगह पे क्या आएगा, जीरो। तो यहाँ चाहे यहाँ पर कुछ भी हो, यानी six multiply D A multiplied by इस की जगह पे क्या आएगा, जीरो आएगा। तो जो कुछ भी यहाँ पर होगा तो six D A multiplied by zero is equal to zero. So flux या electric flux through the right face is equal to zero. तो ये हमने electric field यूज किया सिक्स आई यूनिट वेक्टर के साथ, जो ए पार्ट था। अब बी पार्ट में हमारे पास electric field है माइनस टू जे। अब बी पार्ट की तरफ आते हैं। Electric field is equal to minus two J. वही सेम फार्मूला यूज करेंगे। Electric flux is equal to E dot D A. अब हम ई की जगह लिखते हैं minus two J dot product with D A, और क्योंकि वही राइट फेस है तो इसके साथ, क्योंकि वो अलांग वाई एक्सिस है तो इसके साथ क्या आएगा, जे यूनिट वेक्टर आएगा, और इसके साथ भी पहले से गिवन है जे यूनिट वेक्टर। तो अगर I dot I हो तो I dot I is equal to J dot J is equal to K dot K is equal to zero. तो वो जीरो की इक्वल है अगर डिफरेंट हो, मसलन I dot J हो या जे डॉट के हो या के डॉट आई हो तो वो किसकी इक्वल है, वो जीरो की इक्वल है। और ये वाला किसकी इक्वल है, ये वन की इक्वल है। सॉरी मैंने जीरो लिखा था, तो ये किसकी इक्वल है, ये वन की इक्वल है। यानी अगर सेम अगर सेम यूनिट वेक्टर हो डॉट प्रोडक्ट में तो उनका डॉट प्रोडक्ट वन की इक्वल होता है। अगर डिफरेंट यूनिट वेक्टर्स के दरमियान डॉट प्रोडक्ट हो तो वो ज़ीरो की इक्वल होता है। तो यहाँ पर देखिए ये क्या आएगा, माइनस टू मल्टीप्लाई होगा डी ए के साथ, तो यहाँ पर जे डॉट जे इनका डॉट प्रोडक्ट आएगा, वो डॉट प्रोडक्ट किसकी इक्वल होगा, वन की इक्वल होगा। तो माइनस टू, अब डी ए ये वही राइट फेस है, राइट फेस अगर हम लेते हैं क्योंकि ये क्यूब है, तो जिस तरह मैंने यहाँ पर ऑलरेडी बताया था कि एक साइड की लेंथ क्या है 1.4 मीटर है, तो इस तरह से इसकी भी लेंथ 1.4 मीटर्स है और इस तरह से ये भी 1.4 मीटर्स है, ये भी 1.4 मीटर्स है और इस तरह ये भी 1.4 मीटर्स है। तो इसका मतलब कि ये पूरा एक स्क्वायर है। तो स्क्वायर का एरिया किस तरह फाइंड करते हैं, यानी दोनों साइड को, यानी x मल्टीप्लाई x, यानी 1.4 मल्टीप्लाई 1.4, तो D A is 1.4 multiply 1.4, तो ये एरिया आएगा 1.4 मल्टीप्लाई 1.4। सो तो इसके जगह आ जाएगा डी ए के जगह मैं लिख रहा हूँ, तो इसकी जगह आएगा 1.4 मल्टीप्लाई 1.4 और ये जे डॉट जे की जगह क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, मल्टीप्लाई करके ये वन आ जाएगा। अब इनको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो two multiply 1.4 multiply 1.4 is equal to 3.92, तो माइनस थ्री पॉइंट नाइन टू, तो ये हमारे पास आ रहा है इसका फ्लक्स। तो बाकी इसका यूनिट हम लिख सकते हैं newton metre square per coulomb, तो ये इसका यूनिट होगा। So electric flux is equal to minus three point nine two newton metre square per coulomb. Keep in mind कि ये राइट फेस में है तो लेफ्ट फेस में भी uh, यही होगा विद अपोजिट साइन, तो दोनों प्लस होंगे तो क्या हो जाएंगे आपस में कैंसिल होंगे। तो अगला पार्ट हम फाइंड करते हैं यानी electric flux. अब सी पार्ट की तरफ चलते हैं, तो सी पार्ट में हमारे पास electric flux क्या है, minus three I plus four K. अब सी पार्ट सॉल्व करते हैं, electric field is equal to minus three I plus four K.
तो electric flux का फार्मूला उसी तरह same E dot D A, और ई हमारे पास अब है minus three I plus four K dot product with D A J, इसके साथ यूनिट वेक्टर वही उसी तरह जे। अब देखें ये इसके साथ अलग से इसका डॉट प्रोडक्ट होगा और इसके साथ अलग से इसका डॉट प्रोडक्ट आएगा। तो माइनस थ्री डी ए और इसका आई और इसका जे, इनका आपस में डॉट प्रोडक्ट आएगा। तो ये आएगा I dot product with J। उसके बाद है प्लस फोर मल्टीप्लाई डी ए, और अब उसी तरह के का जे के साथ आएगा, तो K unit vector dot product with J। अभी हमने ऊपर देखा कि जब डिफरेंट यूनिट वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट हो तो वो किसकी इक्वल होता है, जीरो की इक्वल होता है। यहाँ पर जीरो आ जाएगा, तो माइनस थ्री डी ए तो यहाँ पर जीरो आएगा, प्लस फोर डी ए तो यहाँ पर भी जीरो आएगा। तो इनका प्रोडक्ट जब जीरो होगा तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ से भी जीरो आएगा और यहाँ से भी जीरो आएगा, तो overall flux is equal to zero. अब डी पार्ट की तरफ आते हैं। टोटल फ्लक्स हमने फाइंड करना है। Total flux, total flux through a closed surface will be equal to zero. क्यों जीरो? इसका कंसेप्ट मैंने आपको बताया, ऊपर चेक करें, पहले भी हम इस तरह की क्वेश्चंस देख चुके हैं कि जो राइट साइड पे फ्लक्स होगा वही फ्लक्स उसी तरह का लेफ्ट फेस पे भी होगा, अपोजिट साइन के साथ प्लस करेंगे तो कैंसिल आउट हो जाएंगे। इसी तरह फ्लक्स जो ऊपर की तरफ है और जो नीचे की तरफ है दोनों सेम वैल्यू अपोजिट साइन के साथ प्लस करेंगे तो जीरो। इस तरह से जो सामने वाली साइड है और उसके बैक वाली जो साइड पे है दोनों का फ्लक्स सेम होगा, अपोजिट साइन के साथ जब प्लस करेंगे तो जीरो आएगा। Therefore total flux through the close surface is equal to zero.